Hello everyone, welcome once again to my channel. इस ट्यूटोरियल में आज हम पढ़ने वाले हैं active to passive voice of interrogative sentences with WH words, जिसमें हम देखेंगे कि इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस जो डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होते हैं उन्हें किस प्रकार से एक्टिव से Passive voice में चेंज किया जाता है। एंड I hope so आप सभी ने इस वीडियो का पिछला वीडियो जरूर देखा होगा जिसमें मैंने हु, हुम और when in question words को एक्सप्लेन किया है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड्स क्या हैं। तो अगला डब्ल्यू एच वर्ड है WHAT, जिसका हिंदी मतलब होता है क्या। आइए देख लेते हैं किस प्रकार इसे हम Active Voice सेंटेंस में यूज करते हैं। तो स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार होगा। सेंटेंस की शुरुआत होती है WHAT के साथ, उसके बाद हम लगाते हैं हेल्पिंग वर्ब यानी एच वी, और उसके बाद आता है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब के बाद अदर वर्ड्स, कोई भी अदर वर्ड्स आ सकता है, और लास्ट में लगा देते हैं क्वेश्चन मार्क। अब इसी स्ट्रक्चर को हम नेगेटिव फॉर्म में भी तैयार कर सकते हैं। तो स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार है। सेंटेंस में सबसे पहले हम लगाएंगे WHAT, WHAT के बाद आएगी हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाया जाएगा सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद हमें लगाना है नॉट, क्योंकि यह एक नेगेटिव सेंटेंस होगा। नॉट के बाद हम लगा देंगे मेन वर्ब और उसके बाद अदर वर्ड यदि सेंटेंस में आया हुआ है, और लास्ट में लगा देंगे क्वेश्चन मार्क। फ्रेंड्स, ये तो थे ऐसे Active Voice सेंटेंसेस जिनमें WHAT के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है, लेकिन कुछ ऐसे सेंटेंसेस भी होते हैं जिनमें WHAT के बाद हम हेल्पिंग वर्ब ना लगा करके सिर्फ मेन वर्ब का यूज करते हैं। तो आइए देखते हैं स्ट्रक्चर। सेंटेंस की शुरुआत की जाती है WHAT के साथ, उसके बाद लगा देते हैं वर्ब यानी मेन वर्ब, और उसके बाद लगता है ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मार्क के साथ। चलिए अब देख लेते हैं किस प्रकार इन्हें हम Passive voice में चेंज करेंगे। तो सबसे पहले वाले सेंटेंस से शुरुआत करेंगे। सबसे पहले वाले Active Voice सेंटेंस का अब हम बनाते हैं Passive voice. तो सेंटेंस में सबसे पहले शुरुआत की जाएगी WHAT, यानी WHAT के आने पर हम लगा देंगे WHAT, उसके बाद लगाई जाएगी हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाय, और उसके बाद लगाया जाएगा न्यू ऑब्जेक्ट। न्यू ऑब्जेक्ट के बाद यदि कोई अदर वर्ड आया हुआ है तो उसे हम ऐड कर सकते हैं और लास्ट में हम लगा देंगे क्वेश्चन मार्क। अब हम इसी सेंटेंस के स्ट्रक्चर को चेंज करेंगे नेगेटिव फॉर्म में। तो ऐसे Passive voice सेंटेंस की शुरुआत की जाएगी WHAT के साथ, उसके बाद हम लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब। अब हेल्पिंग वर्ब के बाद हमें लगाना है नॉट, नॉट के बाद हम लगा देंगे मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद आएगा बाय, बाय के बाद न्यू ऑब्जेक्ट, और न्यू ऑब्जेक्ट के बाद यदि कोई अदर वर्ड है तो उसे हम ऐड कर देंगे, अदरवाइज लास्ट में क्वेश्चन मार्क को लगा दिया जाएगा। आइए अब देख लेते हैं Active Voice के स्ट्रक्चर का Passive voice स्ट्रक्चर, जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड WHAT के बाद सिर्फ मेन वर्ब आती है।
तो ऐसे सेंटेंसेस का Passive voice स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार होगा। सबसे पहले सेंटेंस में हम यूज कर देंगे बाय WHAT, ठीक है, ये पहले से थोड़ा सा डिफरेंट है। अब बाय WHAT के बाद हमें लगाना है हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद हम लगाएंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आएगा we three यानी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, और लास्ट में ऐड कर देंगे क्वेश्चन मार्क। ध्यान रहे object will be changed into new subject, यानी यहां पर जो आप सब्जेक्ट देख रहे हैं वो एक न्यू सब्जेक्ट होगा, जो कि Active Voice सेंटेंस में एक ऑब्जेक्ट कहलाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स जिसकी हेल्प से हम समझेंगे कि कहां पर हम लगाते हैं WHAT और कहां पर हम लगाएंगे बाय WHAT. सबसे पहला सेंटेंस देखिए, What have you eaten, तुम क्या खा चुके हो। यहाँ पर यह सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है जिसमें WH word WHAT लगाया गया है जो कि एक ऑब्जेक्ट है, और यहाँ पर जो you pronoun word आया है वो एक सब्जेक्ट है, क्योंकि यू के द्वारा खाने की क्रिया की जा रही है, इसीलिए वह इस सेंटेंस का सब्जेक्ट होगा। और जिस चीज को खाया जाना है उसके लिए हम क्वेश्चन पुट अप कर रहे हैं WHAT क्वेश्चन वर्ड के थ्रू, इसीलिए यहाँ पर हम ये एज्यूम करके चलेंगे कि WHAT में ही ऑब्जेक्ट छुपा हुआ है यानी कि कर्म। आइए अब इस सेंटेंस को बनाते हैं Passive voice में। सेंटेंस कुछ इस प्रकार है, What has been eaten by you, यानी तुम्हारे द्वारा क्या खाया जा चुका है। अब इस Passive voice सेंटेंस को ध्यान से देखिए। सेंटेंस की शुरुआत हमने की है WHAT के साथ, लेकिन यहाँ पर WHAT एज एन ऑब्जेक्ट नहीं लगाया गया है, बल्कि एज अ न्यू सब्जेक्ट इसे हमने यहाँ पर रखा है। ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि Active Voice सेंटेंस में हम यह एज्यूम करके चल रहे हैं कि WHAT के पीछे ऑब्जेक्ट छुपा हुआ है। हालांकि WHAT एक इंट्रोगेटिव वर्ड होता है जिसके थ्रू क्वेश्चन पुटअप किया जाता है, और इस सेंटेंस में यदि हम WHAT का आंसर प्राप्त करेंगे तो वह हमें ऑब्जेक्ट में ही प्राप्त होगा, और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया जाता है जब हम Passive voice बनाते हैं। तो इसका मतलब यह है कि Passive voice सेंटेंस में रखा गया WHAT यहाँ पर एज अ न्यू सब्जेक्ट कार्य कर रहा है। आई होप फ्रेंड्स यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अब आगे। WHAT के बाद अब हमने यहाँ लगाई है हेल्पिंग वर्ब हैज बीन। ध्यान रहे Passive voice सेंटेंस में भी हमेशा न्यू सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है। इसके बाद हमने ऐड किया है मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ईटन, उसके बाद लगाया है बाई जो कि एक प्रपोजिशन वर्ड है। बाई के बाद हमें ऐड करना होता है new object of the Passive voice sentence, तो हमने यहाँ लगा दिया है यू, जो कि यहाँ पर ऑब्जेक्टिव फॉर्म में लिखा गया है क्योंकि Active Voice सेंटेंस में यह एक सब्जेक्ट था। अब सेंटेंस के लास्ट में हम ऐड कर देंगे क्वेश्चन मार्क ऑब्वियसली क्योंकि यह एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस होगा।
आइए दोस्तों देखते हैं अगला sentence. What does not he say, यानी वह क्या नहीं कहता है। यह सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है जो कि एक नेगेटिव सेंटेंस है। आइए इसे भी बनाते हैं Passive voice में। हम उसी स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे जो हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। तो पैसिव सेंटेंस कुछ इस प्रकार होगा। What is not said by him, यानी उसके द्वारा क्या नहीं कहा जाता है। अब इस सेंटेंस में हमने शुरुआत की है WHAT के साथ, वो इसलिए क्योंकि Active Voice सेंटेंस में WHAT as an object आया हुआ है। और इसको हमने कैसे आइडेंटिफाई किया? सबसे पहले हमने सर्च किया सब्जेक्ट को। हमारे पास सब्जेक्ट है एक्टिव सेंटेंस में ही, क्योंकि ही के द्वारा कहने का कार्य किया जा रहा है। तो इस तरीके से हमने सब्जेक्ट को फाइंड आउट कर लिया है। इसका मतलब ये है कि Active Voice में आया हुआ WHAT एक ऑब्जेक्ट है, यानी इसको हम एज्यूम कर रहे हैं इसके पीछे एक ऑब्जेक्ट छुपा हुआ है। तो Passive voice सेंटेंस में हमने लगा दिया है WHAT को एज एन न्यू सब्जेक्ट, उसके बाद लगाई है हेल्पिंग वर्ब। अब हमें पता है, हमने स्ट्रक्चर पढ़ा था, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाया जाता है नॉट। यदि सेंटेंस नेगेटिव बनाना है तो हमने लगा दिया है यहाँ पर नॉट। नॉट के बाद हमने लगाई है मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म सेड, उसके बाद बाई, और बाई के बाद हमने लगाया है न्यू ऑब्जेक्ट हिम। यहाँ पर हिम ही जो कि Active Voice सेंटेंस में आया हुआ सब्जेक्ट है उसकी ऑब्जेक्टिव फॉर्म है, और लास्ट में ऐड कर दिया है क्वेश्चन मार्क। आशा करती हूँ दोस्तों आप सभी को ये दोनों ही एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपको एक छोटी सी लेकिन इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ, वो ये कि कभी-कभी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में WHAT as an object ना आकर के एज अ सब्जेक्ट भी आता है। तो आइए देख लेते हैं ऐसे ही स्ट्रक्चर वाला एक Active Voice सेंटेंस। सेंटेंस कुछ इस प्रकार है, WHAT encourages you, यानी आपको क्या प्रोत्साहित करता है। अब इस सेंटेंस में आप देख पा रहे हैं फिर से WHAT आया हुआ है, लेकिन यहाँ पर WHAT as a subject है। सब्जेक्ट के बाद यहाँ पर आई है मेन वर्ब जो कि है एनकरेज, और उसके बाद लास्ट में है यू एक object. Now the question is, इस सेंटेंस में हमने कैसे पहचाना कि WHAT ही सब्जेक्ट के रूप में आया हुआ है और यू एक ऑब्जेक्ट है? वेरी सिंपल, यहाँ पर भी हम वही ट्रिक लगाएँगे जो हमने ऊपर के एग्जाम्पल्स में लगाई थी। दिए गए सेंटेंस को ध्यान से देखिए, क्या इस सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट है जिसके द्वारा एक्शन को परफॉर्म किया जा रहा है? जी नहीं, यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट नहीं है, बल्कि उस सब्जेक्ट को ढूंढा जा रहा है WHAT question word के थ्रू। इसका मतलब यह हो गया कि WHAT question word में ही सब्जेक्ट छुपा हुआ है। अब सेंटेंस में बचता है यू प्रोनाउन वर्ड। चूँकि सेंटेंस की क्रिया एनकरेज है जिसका डायरेक्ट प्रभाव यू प्रोनाउन वर्ड पर पड़ रहा है, इसलिए यू कहलाएगा इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट, क्योंकि कोई ऐसी चीज जिसे हमने सब्जेक्ट माना है वो एनकरेज कर रही है किसी व्यक्ति को, और व्यक्ति में हम बात कर रहे हैं यू प्रोनाउन वर्ड की।
आइए बनाते हैं इस Active Voice सेंटेंस को Passive Voice में। सेंटेंस कुछ इस प्रकार है, by what are you encouraged, यानी किस चीज के द्वारा तुम उत्साहित हुए। अब इस सेंटेंस में सबसे पहले हमने ऐड कर दिया है बाय WHAT. ध्यान रहे, Passive Voice सेंटेंस में बाय WHAT का यूज हम तभी करते हैं जब Active Voice सेंटेंस में WH word what as a subject आया हुआ होता है। इसका मतलब यह है कि Passive Voice सेंटेंस में WHAT का यूज एज एन ऑब्जेक्ट किया गया है, क्योंकि इसे सेंटेंस में रखा गया है बाय के बाद। और आपको ये याद ही होगा कि Passive Voice सेंटेंसेस में हमेशा बाय के बाद न्यू ऑब्जेक्ट को ही यूज किया जाता है। अब चाहे उसे सेंटेंस में हम स्टार्टिंग में लिखें या फिर सेंटेंस के एंड में। अब चूँकि WH वाले जितने भी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उनमें WH word को सेंटेंस के स्टार्टिंग में ही रखा जाता है, इसीलिए Passive Voice बनाते समय यहाँ पर हमने WHAT के आगे बाय लगा दिया है और इसके स्थान को चेंज नहीं किया है, क्योंकि हम WHAT interrogative word को सेंटेंस के लास्ट में नहीं रख सकते हैं, भले ही यह ऑब्जेक्ट क्यों ना हो। आइए देखते हैं अगला सेंटेंस, WHAT इरिटेटेड हर, उसे क्या परेशान करता है। अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए, इसमें WHAT का यूज एज एन सब्जेक्ट ही किया गया है, यानी हम मानकर चल रहे हैं कि WHAT में सब्जेक्ट छुपा हुआ है। ऑलराइट, उसके बाद इरिटेटेड यहाँ पर मेन वर्ब है और मेन वर्ब के बाद यूज किया गया है हर, जो कि एक ऑब्जेक्ट है। बनाते हैं Passive Voice. सेंटेंस कुछ इस प्रकार होगा, by what is she irritated, यानी किस चीज के द्वारा वह परेशान है। Passive Voice बनाते समय हमने सबसे पहले लगाया है बाय WHAT. वो इसलिए लगाया है क्योंकि Active Voice सेंटेंस में WHAT एज अ सब्जेक्ट आया हुआ है। इसका मतलब यह है कि सब्जेक्ट को हमें ऑब्जेक्ट में चेंज करना होगा। अब WHAT को हम चेंज तो नहीं कर सकते, लेकिन WHAT को ऑब्जेक्ट बनाने के लिए उसके आगे हमने लगा दिया है बाय। अब चूँकि यह एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है इसलिए इसको हम सबसे लास्ट में नहीं रख सकते हैं, इसलिए हमने WHAT interrogative word के आगे ही बाय लगा दिया है। ऑलराइट, तो ये बन गया है आपका new object of this Passive Voice sentence. अब बाय WHAT के बाद हमें लगाना है हेल्पिंग वर्ब, जो कि यहाँ पर लगाई गई है इज. यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जो भी हेल्पिंग वर्ब आप लगाएँगे वो इसी Passive Voice सेंटेंस के न्यू सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगाई जाएगी। और इस सेंटेंस में न्यू सब्जेक्ट है शी प्रोनाउन वर्ड, जो कि सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट कहलाता है, और यह Active Voice सेंटेंस में आए हुए ऑब्जेक्ट हर की सब्जेक्टिव फॉर्म है। ध्यान रहे।
शी के बाद हमने ऐड कर दिया है वी थ्री यानी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि है इरिटेटेड और सबसे लास्ट में लगाना है क्वेश्चन मार्क। तो दोस्तों, इस प्रकार हम व्हाट वाले जितने भी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उन्हें एक्टिव से Passive voice में चेंज कर सकते हैं। आई होप आप सभी को ज़रूर समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें ताकि न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बिना किसी परेशानी के पहुंचते रहें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं वीडियो के अगले पार्ट में यानी पार्ट नाइन में। तब तक के लिए thanks for watching the video, take care and bye bye.